जब हम वर्ड्स को याद करते हैं तो उसका एग्जैक्टली यूज देखा करो, एग्जैक्टली यूज देखा करो। You have to understand the context of the word, in which circumstances we can use that particular word in our real life. You have to understand the exact meaning of the word. आपको उस वर्ड का एग्जैक्ट मीनिंग समझना होगा, एग्जैक्ट यूज समझना होगा। जैसे सपोज करो एक बार एक इंसान था, एक इंसान था, एग्जैक्ट यूज जब वर्ड का नहीं जानते तो क्या होता है, ध्यान देना। एक बार एक इंसान था, एक हस्बैंड था, इंसान का एक हस्बैंड था, बड़ा परेशान था। वो कहता मैं कुछ भी कर लूं मेरी वाइफ कभी खुश नहीं होती यार, मैं उसकी तारीफ भी करता हूं, वो अच्छी दिखती है, मैं कहता हूं यार खूबसूरत दिख रही हो, ब्यूटीफुल लग रही हो, नहीं मानती यार, कहती आप वो लेवल पे तारीफ नहीं करते, हमारा झगड़ा होता रहता है। अपने दोस्त को बताता है यार, उसका दोस्त बड़ा खुश रहता है, उसकी वाइफ भी बड़ी खुश रहती है। वो कहता है भाई तू ऐसा कैसे तारीफ करता है यार, तेरी वाइफ बड़ी खुश रहती है। वो कहता है पता है पगली क्या है, हम्म, तारीफ के लिए ना हाई स्टैंडर्ड वर्ड्स चुन, हाई लेवल के वर्ड्स चुन। ये खूबसूरत लग रही हो, ब्यूटीफुल लग रही हो, अभी एक कोई वर्ड है। तो उसने बोला अच्छा भाई तो तू कैसे तारीफ करता है? कहता मैं बोलता हूं कि तुम कातिल लग रही हो, कातिल। तो पूछती है ना कैसी लग रही हो, मैं कहता हूं तुम कातिल लग रही हो, गजब ढा रही हो, जहर है, जहर लुक है तुम्हारी, नागिन लग रही हो, नागिन। भाई सब। उसने बोला अच्छा ऐसा है, तो कहता मेरी वाइफ बड़ी खुश हो जाती है, तू अपना सिंपल वर्ड बोलता है ब्यूटीफुल लग रही हो, कैसे वाइफ को मजा आएगा। उसने बोला ठीक है भाई मैं भी अब ऐसे यूज करूंगा वर्ड्स, ऐसे ऐसे यूज करूंगा। अब उसने क्या किया, ऐसे ऐसे यूज करूंगा। अब वो घर गया, उसकी वाइफ आई, तो उसने वाइफ ने पूछा बताओ मैं कैसी लग रही हूँ। भाई ने क्या बोला, कहता हत्यारन लग रही हो, हत्यारन। <laughs> अब एक बात बताओ, क्या हत्यारन वर्ड किसी की तारीफ के लिए यूज किया जा सकता है? भाई कातिल तो किया जा सकता है यार, कातिल लुक है यार, गजब लग रहा है, जहर लुक है। तुम ये बोल दोगे कि हत्यारन लग रही हो, हत्यारन, लो भाई साहब तलाक, लोंडे का तलाक हो गया। फिर वो भाग के गया, कहते यार मैंने भी तारीफ की यार, तलाक पे बात आ गई है, क्या बोल रहा है भाई तू? कहता क्या बोल दिया तूने ऐसा? कहता तू कह रहा था जहर लुक है, कातिल लग रही हो, मैंने बोल दिया हत्यारन लग रही हो, उससे भी धांसू वर्ड बोला यार। अब उसने समझाया भाई Jaideep Sir ने क्या बोला था। <laughs> Jaideep Sir ने बोला था you have to understand the exact meaning of the word, how we can use this word, या how we can use the word in our real life, in which circumstances we should use, किन सर्कमस्टांसेस में हमें यूज करना चाहिए, कैसे हम वर्ड को यूज कर सकते हैं, वो सीखना होगा मेरे भाई। हम लोग क्या करते हैं, हम वोकैब को रट लेते हैं, हम उस वर्ड के एग्जैक्टली मीनिंग को जानते ही नहीं है, एग्जैक्टली वो कैसे यूज होता है हम जानते ही नहीं है। अब ये टॉक्सिक वर्ड है, अगर आप इसको डायरेक्ट रट लोगे, टॉक्सिक है जहरीला, अब अब किस क्या जहरीला क्या, कहाँ यूज होगा, कैसे यूज होगा। तो विदाउट एग्जाम्पल वोकैब पढ़ना मतलब बकवास है। तो जब आप किसी वर्ड को देखते हो तो एग्जाम्पल में उसका यूज देखने का मतलब क्या होता है, क्योंकि इसका एग्जैक्टली यूज किस तरीके से हम करते हैं, ठीक है, उस तरीके से वोकैब पढ़ना बड़ा गजब होता है। तो please try to understand the things कि बिफोर लर्निंग एनी वर्ड, किसी भी वर्ड को सीखने से पहले उसके साथ-साथ उसका यूज जानना भी जरूरी है। सीखने से पहले अपने मन में एक पिक्चर रखो, मुझे पूरा वर्ड सीखना है, रटना नहीं है।